तो देखो प्यारे बच्चे, इस वाले सवाल को देखो। देखो ये सवाल जो है r.m.s वैल्यू आपको निकालने आना चाहिए इस लॉजिक पे बेस है। तो सबसे पहले r.m.s वैल्यू एसी का कैसे निकालते हैं ये सीख लो। देखो अगर करंट हो चाहे वोल्टेज हो, हम सबको पता है ये फ्लक्चुएट करती है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। तो इसका जो r.m.s वैल्यू है, इसका जो r.m.s वैल्यू अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो वी r.m.s जो है, वी r.m.s कैसे निकालते हैं, फार्मूला क्या है कि जो वोल्टेज है या करंट है as a function of time, क्योंकि उसका इंटीग्रेट करेंगे, और ज़ीरो से टी एक साइकिल तक, ज़ीरो से यहाँ से टी एक साइकिल तक इंटीग्रेट करोगे और ये यहाँ टोटल टाइम से डिवाइड करोगे और ज़ीरो से टी तक, और ये सब कुछ अंडर रूट रहता है, ये सब कुछ अंडर रूट रहता है। तो ये किसी भी कर्व का r.m.s निकालने का तरीका है, ठीक है ना। तो चलो यहाँ पर जो कर्व दिया है एक साइकिल के लिए अगर बात करोगे तो एक साइकिल के लिए यहाँ पर तो वोल्टेज ज़ीरो आ गया है और यहाँ पर मैक्सिमम वोल्टेज कांस्टेंट है जो वी नॉट है। तो अगर मैं यहाँ से वी r.m.s का फार्मूला लगाऊं तो यहाँ से वोल्टेज भी का स्क्वायर और यहाँ से डी टी और ज़ीरो से यहाँ से और एक साइकिल तक टी और डिवाइड कर दूँ यहाँ से डी टी और लिमिट जाएगा ज़ीरो से टी और ये सब कुछ रहता है अंडर रूट, क्योंकि वी r.m.s मैं निकाल रहा हूँ। तो अब दो वी r.m.s जब भी निकालते हैं इस रूट को इधर स्क्वायर ले लेते हैं तो कैलकुलेशन आसान हो जाता है। तो इधर वी r.m.s का स्क्वायर, अब मैं डायरेक्ट ज़ीरो से टी तक इंटीग्रेट नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पर जो वोल्टेज है वो वी नॉट है और यहाँ पर वोल्टेज ज़ीरो है। तो इस इंटीग्रेशन को मैं दो पार्ट में तोड़ लेता हूँ। नीचे ज़ीरो से टी तक टाइम जोड़ोगे, ये नीचे ज़ीरो से तो वन अपन टी आएगा, ठीक है ना, और ये रूट स्क्वायर कर दिए तो रूट हट गया। और इस इंटीग्रेशन को मैंने दो पार्ट में तोड़, तोड़ लिया, ज़ीरो से टी बाई टू तक भी स्क्वायर डी टी को इंटीग्रेट कर लिया, प्लस यहाँ से चेंज हुआ है टी बाई टू से, टी बाई टू से टी तक देख रहे हो तो टी बाई टू से टी तक जो वोल्टेज है वो भी स्क्वायर डी टी को मैंने तोड़ लिया दो पार्ट में और फिर मैंने ब्रैकेट को बंद कर दिया। तो अब जब मैंने ब्रैकेट को बंद कर दिया, यहाँ पर तुम देखोगे तो ये वाली जो वोल्टेज है यहाँ पर इस ये वाली जो वैल्यू वो जीरो हो जाएगी, क्योंकि वोल्टेज की वैल्यू क्या है, ज़ीरो दिया है। तो ये तो पूरा फैक्टर ज़ीरो चला गया, कट, कट गया। तो वन अपॉन टी, अब यहाँ से जो वोल्टेज है इसको स्क्वायर इंटीग्रेट करोगे तो भी स्क्वायर का जो, जो वोल्टेज है यहाँ पे, आ, voltage is a function of time, since voltage constant है, वी नॉट कांस्टेंट है, तो वी नॉट का यहाँ से अपना स्क्वायर आएगा और ये डी टी यहाँ से आ जाएगा और ये जीरो से टी बाई टू तक ये आ जाएगा, ठीक है ना। अब जब इसको मैं सॉल्व करूँगा तो वी नॉट तो कांस्टेंट है, ठीक है, ये जो फंक्शन ऑफ टाइम रहता तो यहाँ मैं रखता, तो यहाँ से V naught constant V square by T आ गया और इंटीग्रेशन ज़ीरो से टी बाई टू तक इंटीग्रेट होके डी टी बचा, ठीक है। और डी टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, तो V naught square by T और डी टी का इंटीग्रेशन यहाँ स्मॉल टी होगा और लिमिट रखोगे, लिमिट रखोगे तो ज़ीरो से टी बाई टू तक, तो फाइनली जो वी आर एम एस का स्क्वायर आएगा, यहाँ पे V R M S, V R M S का जो स्क्वायर आएगा वो आ जाएगा V naught square upon T और लिमिट रखने के बाद ये टी बाई टू बनेगा, तो टी ने टी को ख़त्म कर दिया तो ये V naught square by two under root आ जाएगा, तो वी आर एम एस आ जाएगा V naught by root two is the final solution. This is the value of V R M S of the voltage. तो V naught by root, V naught by root two, तो इस हिसाब से अपना सी ऑप्शन सही हो जाता है बच्चों। Thank you.